Hello everyone, welcome all to my channel. So आज हम लोग करेंगे चैप्टर फर्स्ट का next topic classification of business activities. तो इतना तो इनिशियल वीडियो से आप अब तक समझ गए हो कि बिजनेस किसे कहते हैं। तो बिजनेस क्या है? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी जिसे रेगुलर बेसिस पे किया जाता है, क्यों? टू अर्न प्रॉफिट, ठीक है। तो और मैंने आपको क्या बताया था कि हम लोग बिजनेस कैसे कर सकते हैं। या तो हम लोग मैन्युफैक्चरिंग कर कर, मतलब पहले रॉ मटेरियल को फिनिश गुड में कन्वर्ट कर कर फिर बिजनेस कर सकते हैं, मतलब गुड्स को सेल कर सकते हैं। या फिर हम लोग कैसे कर सकते हैं, एक और वे कौन सा था, हम लोग क्या करते हैं जो ऑलरेडी मतलब फिनिश गुड को ही एक जगह से सस्ते में खरीद कर उसमें अपना मार्जिन ऐड कर कर फिर उसको अल्टीमेट कस्टमर को सेल करते हैं। ये दो वे मैंने बताए थे ना आपको, होते हैं बिजनेस करने के। तो आज इन्हीं दोनों को हम लोग डिटेल में समझेंगे, ठीक है। तो कहते हैं classification of business activities. Business की जो एक्टिविटीज़ हैं वो दो ग्रुप्स में क्लासीफाई हैं। First is industry and the another one is commerce. लेकिन आज इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे industry, ठीक है। अपकमिंग वीडियो में हम लोग commerce के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए हमारा आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो बात करते हैं industry की। Industry क्या होती है? अच्छा, एक ना पर्सन है मिस्टर ए, ठीक है, उसकी ना एक फैक्ट्री है जिसपे वो क्या बनाता है, जैकेट। एक ही थी तो हमने बोला कि वो फैक्ट्री है जहाँ पे वो जैकेट बनाता है। अगर वही दो तीन चार पाँच छः फैक्ट्रीज होती उसकी जैकेट बनाने की, तो इन नंबर ऑफ फैक्ट्रीज को हम मिलकर क्या बोलते हैं, industry. तो industry क्या होती है, नंबर, तो नंबर ऑफ सेम और related factories are known as industry. Industry कहते हैं किसके साथ डील करती है, with production of goods and services. इसमें क्या जो रॉ मटेरियल होता है उसको फिनिश गुड में कन्वर्ट करते हैं, किसमें, industry में, ठीक है। तो जो ये industries है ये फर्दर थ्री टाइप्स में डिवाइडेड है, primary, secondary and tertiary industry. तो चलिए इनको एक एक करके समझते हैं। तो चलिए इसके टाइप्स को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्राइमरी industry की। कहते हैं ये वो industry होती है जो कि एक्सट्रैक्ट मतलब ड्रॉ करती है, विड्रॉ करती है रॉ मटेरियल कहाँ से, डायरेक्टली फ्रॉम द अर्थ और sea, I mean to say natural resources से जो रॉ मटेरियल को एक्सट्रैक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक फार्मर है, उसने क्या किया, शुगर केन मतलब गन्ना उगाया, कहाँ पर, लैंड पे, मतलब उसको गन्ना कहाँ से मिला, अर्थ से मिला। उसने वो मटेरियल कहाँ से एक्सट्रैक्ट करा, अर्थ से। ये क्या हुआ, प्राइमरी industry.
अब ना उस फार्मर ने सोचा, यार सिर्फ गन्ना बेचने से नहीं गुजारा होता, भाई इतनी महँगाई है, कुछ तो और करना पड़ेगा। तो उसने सोचा क्यों ना मैं शुगर केन से शुगर भी बनानी स्टार्ट कर दूँ, शुगर बनाकर बेचनी शुरू कर दूँ। तो अब जो शुगर केन था, जो गन्ना है, वो क्या है? रॉ मटेरियल। उसने उस रॉ मटेरियल को, उस शुगर केन को कन्वर्ट करा किसमें? फिनिश गुड में। फिनिश गुड क्या थे? शुगर। तो जब हम लोग रॉ मटेरियल को फिनिश गुड में कन्वर्ट करते हैं, वो कौन सी industry होती है? Secondary industry. ठीक है, तो पहले यहाँ पर प्राइमरी में क्या था, उसने अर्थ से, नेचुरल रिसोर्स से उसने रॉ मटेरियल एक्सट्रैक्ट करा था, उसने शुगर केन को उगाया था। Secondary में क्या होता है, जो secondary क्या करती है, प्राइमरी industry की हेल्प लेती है, मतलब प्राइमरी industry से वो रॉ मटेरियल लेकर उसको फिनिश गुड में कन्वर्ट करती है। तो यहाँ पर हम फार्मर ने क्या किया, शुगर केन को शुगर में कन्वर्ट करा। ये क्या था, secondary market, I mean secondary industry. Next, अब जो ये फार्मर है उसने कहा कि ठीक है शुगर तो बन गई, लेकिन भाई अब शुगर को कहीं स्टोर भी तो करके रखना होगा ना, इतनी शुगर वो अपने घर में कैसे रखे, ठीक है। फिर उसको फाइनेंस भी चाहिए, लोगों को एडवर्टाइज भी करना है, उसको सेफ्टी भी चाहिए, मतलब इंश्योरेंस भी चाहिए, ठीक है, ये सब चीज़ों की भी ज़रूरत है। अब शुगर एक जगह से दूसरी जगह पहुंचानी भी है, उसको ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी भी चाहिए, तो उसको ये सब फैसिलिटीज़ कहाँ से मिलेंगी? तो ये फैसिलिटीज़ उसको मिलेगी tertiary industry से। बात समझ में आई? प्राइमरी में हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज से मटेरियल को, रॉ मटेरियल को एक्सट्रैक्ट करते हैं। Secondary में उसी रॉ मटेरियल को हम लोग फिनिश गुड में कन्वर्ट करते हैं। tertiary में अब हमें ये सब फैसिलिटीज़ जो होती हैं, ट्रांसपोर्टेशन, वेयर हाउसिंग की, इंश्योरेंस, ठीक है, ये सब फैसिलिटीज़ हमें कहाँ पे मिलती हैं? Tertiary industry में। अब ये जो तीनों industries है ये आगे फर्दर क्लासिफाइड हैं। सबसे पहले बात करते हैं Genetic industry की। तो Genetic industry में होता है breeding, rearing of animals, plants and birds. Rear मतलब जैसे, अ, काउ है, ठीक है, उसका पालन पोषण किया जाता है, क्यों? उसका आगे जो मिल्क होता है उसको बेचने के लिए। आप इसमें एग्जांपल्स ले सकते हो पोल्ट्री फार्म, नर्सरीज की, ठीक है, ये सब आती है Genetic industry में। इसके अलावा जो extractive industry होती है वो होती है फॉर एग्जांपल माइन, ठीक है, जब हम लोग रॉ मटेरियल को एक्सट्रैक्ट करते हैं, विड्रॉ करते हैं, माइंस में क्या है, हम लोग कोला निकालते हैं, कोल निकालते हैं उसको आगे फर्दर बेचने के लिए, ये क्या है हमारी प्राइमरी industry.
नेक्स्ट है secondary industry. Secondary industry में भी फर्दर टू टाइप्स हैं, manufacturing industry and construction industry. सबसे पहले बात करते हैं कंस्ट्रक्शन industry की। ये होती है बिल्डिंग से रिलेटेड, जैसे घर बनाए, रोड्स बनाई, डैम बनाए, बिल्डिंग्स बना रहे हैं, ये सब किसमें आती है? कंस्ट्रक्शन industry में। इसके अलावा बात करते हैं manufacturing industry की। Manufacturing industry further four types में क्लासिफाइड है, analytical industry, synthetical industry, processing industry and assembling industry. चलिए इसे एक एक करके समझते हैं। Manufacturing industry की टाइप्स को समझने से पहले एक बार tertiary industry देख लो। ये जस्ट वही है कि हम लोग इसमें वेयर हाउस मतलब चीज़ों को स्टोर करने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग, इंश्योरेंस, इन सब चीज़ों का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये सब सर्विसेज हमें दी जाती हैं, ये होती है tertiary industry, ठीक है। अब बात करते हैं manufacturing industry की टाइप्स की। तो चलिए इसकी टाइप्स को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं analytical industry. In analytical industry, basic raw material is broken into different parts to produce finished goods, as in case of oil refinery. कहते हैं Analytical industry में पता क्या करते हैं, जो रॉ मटेरियल होता है ना उसको ब्रेक डाउन करते हैं डिफरेंट पार्ट्स में। समझना, एक रॉ मटेरियल है, ठीक है, उसको डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में ब्रेक डाउन कर दिया। फॉर एग्जांपल ऑयल रिफाइनरी में क्रूड ऑयल को सेपरेट करके क्या-क्या बनाए, अलग-अलग फिनिश गुड्स, जैसे क्रूड ऑयल से केरोसिन बनाया, डीजल बनाया, पेट्रोल बनाया, गैसोलीन बनाया। तो ये क्या है, Analytical industry. Synthetic industry इसके, इसके बिल्कुल ऑपोजिट है। उसमें क्या होता है, अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स को कंबाइन करके एक फिनिश गुड बनाया जाता है। फॉर एग्जांपल कॉस्मेटिक क्रीम, इसमें क्या है, मान लो ग्लिसरीन, विटामिन ई, एलोवेरा, इस तरह के अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स को कंबाइन करके एक कॉस्मेटिक क्रीम बनाई जाती है, ठीक है। तो Analytical में क्या थे कि एक मटेरियल था उसको अलग-अलग गुड्स में आप लोग ब्रेक डाउन कर रहे हो, लेकिन सिंथेटिक में अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स को एक फिनिश गुड में आप लोग कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट है प्रोसेसिंग industry. अब प्रोसेसिंग industry का मतलब वो प्रोडक्ट, वो गुड जो अलग-अलग स्टेजेस से होकर एक फिनिश गुड बनता है। फॉर एग्जांपल अगर आपको कॉटन की कोई ड्रेस बनानी है तो वो अलग-अलग स्टेजेस से ज-, पार होकर फिर एक फाइनल, एक फिनिश मतलब एक ड्रेस बनती है। कैसे? पहले कॉटन एक रॉ मटेरियल, ठीक है, फिर उसको क्या करो, थ्रेड में बनाया, फिर उसको वीविंग करी, फिर उसको डाई करा, फिर जाके वो ड्रेस बनी, फिर उसको मार्केट के बेचने लायक बनी वो। तो इससे वो अलग-अलग प्रोसेसेस, अलग-अलग स्टेजेस से निकल कर वो फिनिश प्रोडक्ट बनता है। तो वो क्या होता है, प्रोसेसिंग industry.
नेक्स्ट बात करते हैं असेंबली industry की। कहते हैं assembly industry the various finish products are combined. इसमें क्या है, वेरियस कितने सारे फिनिश प्रोडक्ट्स को कंबाइन करके, याद रखना फिनिश प्रोडक्ट्स को कंबाइन करके एक न्यू फिनिश प्रोडक्ट बनाया जाता है, उसे कहते हैं असेंबली industry. ये मोस्टली हमारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के में ही ज़्यादा यूज़ होता है, जैसे कंप्यूटर, हमारे ऑटोमोबाइल्स भी हो गए, ठीक है, ये सब। फॉर एग्जांपल आईफोन, जैसे ये आईफोन का देखो एक्सेलेरोमीटर, बैटरी, उसका कैमरा, ठीक है, ग्लास स्क्रीन, ये सब अपने में एक फिनिश गुड्स है, ठीक है, लेकिन इन सबको असेंबल कर कर एक फिनिश प्रोडक्ट बनाया गया है, क्या, आईफोन। ये किसकी एग्जांपल हुई, असेंबली industry की, ठीक है। तो जल्दी से क्विक रिवीजन करते हैं। Analytical industry कौन सी होती थी, जहाँ पर एक रॉ मटेरियल को डिफरेंट पार्ट्स में ब्रोक डाउन किया जाता था टू प्रोड्यूस फिनिश गुड्स, जैसे कि क्रूड ऑयल से, क्रूड ऑयल एक रॉ मटेरियल है, उससे आगे further kerosene oil, petrol, diesel जो है वो प्रोड्यूस किए जाते हैं। Synthetic industry वो इसके बिल्कुल ऑपोजिट थी, उसमें अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स को कंबाइन कर कर एक न्यू प्रोडक्ट बनाया जाता था। For example cement, for example cosmetic cream, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे प्रोसेसिंग industry. ये वो industry होती है जहाँ पर एक रॉ मटेरियल को फिनिश गुड बनने के लिए कितनी सारी स्टेजेस को पार करना पड़ता है। और असेंबली industry कौन सी होती थी, जहाँ पर वेरियस फिनिश प्रोडक्ट्स को कंबाइन करके एक न्यू फिनिश प्रोडक्ट क्या है बनाया जाता है। तो आई होप आपको आज का ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। इसका जो फर्दर नेक्स्ट पार्ट है वो हम लोग अपकमिंग वीडियो में कवर करेंगे। So thank you so much for watching this video. Video अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना एंड ऐसी और videos देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.